नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Employments Point में। Chandigarh Housing Board ने भर्ती निकाल दी है टेक्निकल और Non-Technical Post के लिए, जिसमें clerk, junior engineer, divisional engineer, draftsman, law officer, horticulture officer, इनकी पोस्ट के लिए भर्ती आई है। Age limit सामान्य के लिए अठारह से लेकर सैंतीस साल है, एससी के लिए अठारह से लेकर बयालीस साल, ओबीसी के लिए अठारह से लेकर चालीस साल। फॉर्म भरने की Last date है इकतीस अक्टूबर और इन हैंड सैलरी आपको अच्छी खासी मिलने वाली है। आज हम आपको इस Vacancy की पूरी डिटेल बताने वाले हैं, चलिए शुरू करते हैं। भर्ती के लिए ऑनलाइन फॉर्म की स्टार्टिंग डेट है तीन अक्टूबर, Last date है इकतीस अक्टूबर। इकतीस अक्टूबर तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे। वहीं फीस आप जमा करा सकेंगे चार नवंबर तक। Vacancy Technical Post की बात करें तो सब डिविजनल इंजीनियर बिल्डिंग की चार Vacancy हैं, एसडीई इलेक्ट्रिकल की एक Vacancy है और पब्लिक हेल्थ की एक Vacancy आई है। इसके अलावा असिस्टेंट आर्किटेक्ट की एक Vacancy है और इन सब के लिए आपको चौवन सौ वाले ग्रेड में शामिल किया जाएगा। अगर हम बात करें जेई की, तो जेई बिल्डिंग की पंद्रह Vacancy है, पब्लिक हेल्थ की पाँच Vacancy है, इलेक्ट्रिकल की सात Vacancy है। इसके अलावा जेई हॉर्टिकल्चर की Vacancy आई है एक और इसको शामिल किया गया है अड़तालीस सौ ग्रेड वाले सैलरी स्ट्रक्चर में। अगर हम बात करें जूनियर ड्राफ्टमैन की, तो इसकी एक तीन Vacancy है जिसको बत्तीस सौ ग्रेड पे में शामिल किया गया है। बात कर लेते हैं Non-Technical Post की, तो लॉ ऑफिसर की एक Vacancy है, वहीं क्लर्क की Vacancy आई है पचास, इनको शामिल किया गया है बत्तीस सौ वाले ग्रेड में, यानी तीन हज़ार दो सौ वाले ग्रेड में इनको शामिल किया गया है। फॉर्म आपके C H B online dot in website से भरे जाएंगे और आपका लिंक इकतीस अक्टूबर तक खुला रहेगा। अगर हम बात करें Selection Process की, तो जब आपका एग्जाम हो जाएगा तो Vacancy के अगेंस्ट तीन गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। वहीं जो कैंडिडेट क्लर्क के लिए फॉर्म भर रहे हैं उनको रिटन टेस्ट के बाद बुलाया जाएगा दस गुना की संख्या में टाइपिंग टेस्ट के लिए। टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई होने के बाद ही उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। अगर हम बात करें एजुकेशन Qualification की, तो सब डिविजनल इंजीनियर बिल्डिंग के लिए आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री होनी चाहिए, बी बी टेक आपने कर रखा हो। इसी तरीके से इलेक्ट्रिकल वालों के लिए आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिग्री प्राप्त कर रखी हो। अगर हम बात करें पब्लिक हेल्थ की, तो आपके पास public health sanitary civil engineering में डिग्री होनी चाहिए। असिस्टेंट आर्किटेक्ट के लिए आपके पास डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके पास होना अनिवार्य है। जेई बिल्डिंग की बात करें तो आपके पास डिप्लोमा हो सिविल इंजीनियरिंग में, पब्लिक हेल्थ के लिए आपके पास public health sanitary civil engineering में डिप्लोमा होना चाहिए। इसके अलावा आईसीटी स्किल्स आपके होनी चाहिए, यानी आपके पास कम से कम ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट हो। जेई इलेक्ट्रिकल के लिए आपके पास इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में डिग्री हो। जेई हॉर्टिकल्चर के लिए आपके पास मास्टर डिग्री होनी चाहिए हॉर्टिकल्चर में। इसके अलावा आपके पास ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है, तो सभी Vacancy के लिए ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। जूनियर ड्राफ्टमैन की बात करें तो आप टेंथ पास होनी चाहिए और आपके पास ड्राफ्टमैनशिप का डिप्लोमा होना चाहिए कम से कम दो साल का आईटीआई से, और ट्रिपल सी सर्टिफिकेट आपने प्राप्त कर रखा हो। अगर हम बात करें Non-Technical Post की, तो लॉ ऑफिसर के लिए आपके पास डिग्री हो लॉ में, इसके अलावा आपने ट्रिपल सी प्लस सर्टिफिकेट प्राप्त कर रखा हो। क्लर्क के लिए आप बैचलर डिग्री रखते हो, यानी आपके पास बैचलर डिग्री हो किसी भी सब्जेक्ट में और आपको टाइपिंग आती हो इंग्लिश में थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट की स्पीड से। इसके अलावा आपके पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। बात कर लेते हैं रिटन टेस्ट की, तो ये रहने वाला है चंडीगढ़ में, दो घंटे का रहेगा और इसमें हंड्रेड ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आएंगे। टेक्निकल पोस्ट और लॉ ऑफिसर के लिए इंग्लिश लैंग्वेज के पाँच क्वेश्चन होंगे, पाँच क्वेश्चन होंगे जनरल नॉलेज के, मैथमेटिक्स के पाँच, पाँच होंगे मेंटल एबिलिटी के, पाँच होंगे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी के। इसके अलावा इंजीनियर, टेक्निकल, एग्रीकल्चर, लीगल, यानी जिस ट्रेड से आप अप्लाई कर रहे हैं उसके पचहत्तर नंबर रहने वाले हैं। इसी तरीके से अगर हम बात करें क्लर्क के लिए, तो क्लर्क की हिंदी आएगी बीस नंबर की, बीस नंबर की जीके, बीस नंबर का मैथ, बीस नंबर की मेंटल एबिलिटी और बीस नंबर का कंप्यूटर। सौ नंबर का आपका पेपर आएगा। पेपर जो है वो इंग्लिश भाषा में ही रहने वाला है। वन बाई फोर्थ की नेगेटिव मार्किंग रहेगी और कोई भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं रहेंगे। और बात करें Age limit की, तो Age limit सामान्य वालों के लिए रहेगी अट्ठाईस लेके सैंतीस साल, वहीं एससी वालों के लिए रहेगी अट्ठाईस लेके बयालीस साल। बीसी वालों को तीन साल की छूट मिलेगी, लेकिन ये उन्हीं कैंडिडेट को मिलेगी जिनकी कास्ट चंडीगढ़ की ओबीसी की लिस्ट में आती है। बात करें Application fee की, Application fee चार सौ रुपये है एससी वालों के लिए, वहीं आठ सौ रुपये रखी गई है। बाकी कैटेगरी के लिए पीएच कैंडिडेट को कोई भी फी पे नहीं करनी है। फॉर्म भरने के बाद उसका प्रिंट आउट निकलवा के अपने पास सुरक्षित रख लें। फीस जमा करने के बाद उसकी रिसिप्ट भी अपने पास सुरक्षित रख लें। इस भर्ती के बारे में अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप C H B R E C T T two zero two two at the rate Gmail dot com पर संपर्क कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट डेट आप फिर सुन लीजिए, ऑनलाइन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। Last date है इकतीस अक्टूबर। आप इकतीस अक्टूबर तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। फीस आप जमा करा सकते हैं चार नवंबर तक। साथियों, मैं उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्या मिलती है सही जानकारी आपको सरल भाषा में। धन्यवाद।